है गाईज वालकम तो माई चैनल आज अम लोग्या पर सॉल्व करेंगी क्लास चेंट आज सगर वालकी बुक्स है गाईज नियु एडिशन चप्टर फॉर क्वाटिटिक एक्विएशन एक्सराइज फॉरी का कोशिन नंबर 25, 26, 27, 28 प्रिवेस अभी कोशिन सॉल्व कर लिये हैं नहीं की हैं अगे के देखना चाहते हैं इस वीडियो के अन्वे प्लेइस मिल रहेगी महां से देख लीजेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको चाप्टर के स्टार्टिंग का बेसिक का कंसेप्ट कर लिंक एवलेबल है तो बचलू देख लीजेगा ओके सो न मिलते रहेंगे ओके स्टार्ट करते हैं फो जूट 6x2-13x-2-6 इस बसे पहले फो जूट 6 इंटू 2-6 multiply कीजिए 4-2-8 x 6 8-6-48 ठीक है नव आप हमें क्या करना है 48 के ऐसे फैक्टर करने हैं जिनको एडिया सब्ट्रेक्ट करने पर क्या है 13 आए नव गाईज अब आप बहुत सारे स्ट्रेट से कोशन है कि कैसे करेंगे किस तरीके से आपका 48 आ सकता है 8-6-48 होता है क्या 8-6-13 होता है नो 8-6-14 होता है अब हम देखेंगे 12-4 कितना होता है 16 होता है बाठ मीज चाहिए लेकिन जब हम इसको एड करते है 12-4 को घीतना आता है आपका 16 आता है इस तरह तैस से आगे गाई हम लोग फिर देखेंगे but 16 minus 3 कितना हो जाएगा आपका 13 हो जाएगा it means यह हमारा follow हो जाता है concept तो हम इसको use कर लेते हैं 4 root 6 x square minus 16 minus 3 into x minus 2 root 6 equals to 0 ठीक है now 4 root 6 x square minus 16 x minus minus plus 3 x minus 2 root 6 equals to 0 right now अब गाइस हम 4 4s हो कितना होता है 16 होता है तो दोनों में से क्या को मना जाएगा 4 को मना जाएगा 1 x को मना जाएगा तो डैकेट में आपका क्या रह जाएगा यहाँ पर root 6 रह जाएगा ठीक है now यहाँ पर क्या रह जाएगा root 6 x minus 4 ठीक है now गाइस एक चीज और देख सकते हैं हम लोग यहाँ पर क्या कुछ और वैल्यू भी common आ सकती है वो हम आगे देखेंगे एक बहुत इंटरस्टिन स्टेप है यहाँ पर देखते हैं क्या कोई वैल्यू आपकी common आती है no यहाँ से आपका कुछ भी common नहीं आ रहा है ठीक है आप लोग यही सोच रहूंगे ना कुछ भी common नहीं आ रहा है तो आप as it is लिख देगे ठीक है लेकिन यहाँ पर अब जब देखेंगे कि कुछ भी common नहीं लेंगे तो 3x-2 root 6 equals to 0 अब गाइस दोनों brackets आपके कैसे हो गए same तो नहीं हुए तो कुछ भी common नहीं आएगा it means we are doing a mistake है ठीक है हम सम mistakes यहाँ पर कर लाए है तो वो mistake क्या है कि आपको change करना है दोनों bracket को equal लाना है so अब देखिए हम लोग 4 हमने common ले लिया now इसको क्या लिख सकते है 2 into 2 ठीक है and root 6 को क्या लिख सकते है root 2 into root 3 लिख सकते है न root 2 into root 3 अब गाइस यहाँ पर यह तो हमारा common आ गया था इसे तो cancel कर दीजे यह cancel हो गया आपका now root 2 को आप क्या लिख सकते है 1 2 को क्या लिख सकते है root 2 into root 2 it means हमारा जो यह 4 था इसे हमने क्या लिख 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 2 into root 2 into root 2 and root 6 क्या लिख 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 root 2 into root 3 so यहाँ से आप देखेंगे अब आपका एक root 2 और यहां से एक root 2 आपका common आता है So, यहां से हम लोग 4 root 2 common ले लेंगे So, यह हम इसना ही time remove करते हैं Firstly So, 4 root 2 हम common ले लेंगे तो यहां क्या रहे जाएगा? 4 root 2 into x ठीक है, x भी तो है ना आपका Now, 4 root 2 into x हमने common ले लिया लीजी ले लिया हमने Now, आप क्या रहे जाता है? यहां पर root 3 रहे जाएगा यहां पर 1x रहे जाएगा क्योंकि 1x common ले चुके हैं अब देखते हैं, यहां पर क्या रहे जाएगा? यह 2 root 2 रहे गया तो 2 root 2 रहे गया तो इसको हमने bracket को बंद कर दिया यह इत्तर सा term आपका रहे जाता है इससे पहले आपका root 6 था तो वो common term आ रही थी वो आपकी बन रही थी तो इसलिए आपको इस टाइप से solve करना है दियान रखना है मैंने यह आपको line इसलिए लिखी थी जिससे कि आपको कोई confusion ना हो और आप देख सकें कि दोनों में से अब तो कोई भी term common ही नहीं आ रही है common लेते है ना अपा लेकिन common नहीं आ रही है तो कैसा solve करेंगे तो इससे को दियान रखना है अब वाइस 3x-2 root 6 अब हम देखेंगे 3x क्या लिख सकते हैं 3 को 0-3 into root 3 लिख सकते हैं एंड ये 2 into 0-2 into 0-3 0-6 common root 2 into root 3 लिख देंगे ना वाइस अब हम देखेंगे 0-3 आपका दोनों से क्या आ जाएगा common आ जाएगा ठीक है तो यहां से plus क्या common आ गया आपका 0-3 common आ गया 0-3 सो ब्रैकेट में ये common हो गया ये cancel कर दीजिए तो यहां क्या रहे गया root 3 into x minus ये term क्या रहे जाती है 2 root 2 equals to 0 अब देखिए अब दोनों term equal हो गई ना यही तो हम ही करना था अब दोनों term से आपका ये चीज़ इक common आ जाएगी root 3 x minus 2 root 2 into bracket में हो रहे जाता है 4 root 2 into x plus root 3 equals to 0 root 3 x minus 2 root 2 equals to 0 root 3 x equals to 2 root 2 x equals to 2 root 2 upon 3 this is a factor now guys second solve करते है 4 root 2 x plus root 3 4 root 2 into x equals to इसको 0 के पलपुत करेंगे minus root 3 so x equals to minus root 3 upon 4 root 2 this is your second factor और we can say this is your second solution these are two solutions these are two roots of the equation and this is your answer so sirf ये जो factors आप देख रहे हैं इनका आपको इस्पेशली धिहान रखना है कि किस तरीके से हमें इन चीजों को solve करेंगे clear okay now next question 26 solve करेंगे ये आपका rough work था so इसको आप side में कर सकते हैं अपनी notebook के ठीक है this was your rough work so now 26 solve करेंगे अब यहां पर देखते हैं 3 into 2 किस के को लोगया? 6 के को लोगया अब हमें 6 का ऐसा factor करना है कि क्या आए आपका 2 root 6 आ जाए अब हम देख रहे है 2 root 6 लाना है तो guys सीरा सीरा बहुत सारा आप जब calculation कर लेंगे तो last make result निगलेगा आपका 2 root 6 लाना है ठीक है अब अगर हम 6 को क्या लिख ले? हमें root 6 into root 6 किसके एकवल होगा? 6 के एकवल होगा और root 6 plus root 6 किसके एकवल होगा? 2 root 6 के एकवल होगा that means root 6 और root 6 की multiply करें तो बापे 6 आ जाएगा add करें तो ये आ जाएगा क्योंकि हमें 2 root 6 चाहिए था now guys question को solve करते हैं 3 x square minus root 6 minus root 6 ठीक है तो हम तो यहाँ पर plus करेंगे क्योंकि 2 root 6 लाना है into x plus 2 equals to 0 so 3 x square minus root 6 x minus root 6 x plus 2 equals to 0 दोनों से common लेंगे अब हम again यहाँ पर देखेगा root 6 को क्या लिख सकते है? root 2 into root 3 root 3 को क्या लिख सकते है? root 3 into root 3 दोनों से क्या common आ जाएगा? root 3 and 1 x को मना जाएगा तो यहाँ रह जाएगा आपका root 3 x यह तो आपका cancel हो गया cancel कर दीजिए confuse नहीं होना है ठीक है minus root 2 now minus यहाँ से क्या को मना जाएगा? root 6 को हम root 2 into root 3 लिख सकते हैं 2 को हम root 2 into root 2 लिख सकते हैं अब देखिए दोनों से क्या common आ जाता है? आपका root 2 तो इसे root 2 को cancel कर दीजिए बहार लिख लिख लिजिए और आपको क्या रह जाएगा? root 3 x minus लिया है तो minus plus minus तो sign किसका हो जाएगा? minus का into root 2 equals to 0 कभी भी minus common लेंगे तो दियान अतना आपके जो यह sign है ना यह वाला यह chain हो जाएगा ठीके आप bracket ओपन करके देख लिजिएगा कभी भी doubt हो तो bracket check करके देख लिजिए होगा आपको करके minus plus यहाँ पर क्या उच्छ नहीं है तो plus है तो minus plus minus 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 plus साइन ठीक आ रहे है ना अगर आप यहाँ पर plus कर देते तो minus plus minus होता है तो यानि कि हमारा question जो पहला step है वो गलत आता ठीके तो bracket के लिए यह तरीका है अब दोनों से आपकी term common आ जाएगी root 3x minus root 2 यहाँ से रह जाएगा root 3x minus root 2 equals to 0 दोनों को इंडीज वली 0 के एक फ़ल पूट करेंगे root 3x minus root 2 equals to 0 so root 3x equals to root 2 x equals to root 2 upon root 3 now same यहाँ से root 3x minus root 2 equals to 0 root 3x equals to root 2 x equals to root 2 upon root 3 so हम देख सकते हैं दोनों से ही आपका same answer आया है दोनों roots of the equation आपके same आये हैं these are two solutions of these equation hence guys clear है दोनों questions solve हो गए आपके इस तरीके से दोनों आप questions को solve कर सकते हैं सभी questions को other questions यहाँ पर प्लेलिस्ट मिल रहेगी solve कर लीजेगा video like नहीं किया जल्दी से कर दीजेगा सब भी friends को भी share कर दीजेगा and guys जो भी आपके PDF file है MCQs की वह आप चैनल पर देख सकते हैं MCQs questions आपको upload कर दीगाए है okay community पर भी आपको किये जा रहे हैं आपको blogs भी provide के जा रहे हैं आप वो blogs में जाकर देख सकते हैं ठीके so google पर आप search करके भी देख लीजेगा and आपको मैंने community पर भी link available किया है वहां से भी आप कर सकते हैं and guys about me जो आप चैनल पर जाएंगे वहां पर भी आपको available है okay so मिलेंगी next video में bye bye take care